आपके लाइफ में कितना भी बुरा टाइम क्यों ना चल रहा हो पर आप अगर देखने का नजरिया बदलो तो सब कुछ ब्यूटिफुल लग सकता है इसे एक ब्यूटिफुल मैसेज के साथ आज की मुवी आती है All the Bright Places यह Hollywood romantic movie आज में आपको explain करने वाला हूँ यह movie इसी नाम के novel पर best है इस movie को बहुत ही beautifully shot किया किया है इस movie के music, dialogues बहुत ही best है तो सलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमें हमारा main character Theodore दिखता है Theodore को jogging करना अच्छा लगता है पर आज वो एक अलग ही चीज़ देखता है हमारी और एक main character में दिखती है जिसका नाम होता है Violet Violet breach पर खड़ी हुई है और अब वो suicide कर सकती है Theo यह देखता है और वहाँ से भागते भागते उसके पास आजाता है यह उसे दूर से देखनी पा रहा था यह उसके पास आता है और कहता है कि तुम कर क्या रही हो जब Violet मूटती है तब Theo उसे पहचानता है यह दोनों एक की स्कूल में बढ़ते है Violet उसे कहती है कि प्लीज यहाँ से चले जाओ Theo इसे चोड़ कर नहीं जा सकता कहता है कि यह सही नहीं होगा अब Theo भी इस ब्रीज पर चड़ जाता है Violet कहती कि कर क्या रही हो और यह इस ब्रीज पर खेलने लग जाता है Violet को डर लगता है और फिर यह दोनों नीचे आ जाते है नेक्स डे एक दूसरे से फिर से स्कूल में मिलते है पर इन दोनों में awkward silences है इसके बाद हम देखते हैं कि Theodore अपने counsellor के पास आया हुआ है Theodore ने previous में किसी से जगडा किया था इसी वज़े से उसे counsellor के पास आना पड़ता है एक counsellor उसके life के बारे में उसे बुच्छता है पर Theodore इसे seriously नहीं लेता उसे नहीं लगता कि एक counsellor उसे किसी भी तरीके से help कर सकता है इसके बाद हमें lunch break दिखाया जाता है lunch break में Violet को उसे मिलने के लिए एक उसका friend आता है यह उसका ex-boyfriend था इसके science हमें movie में दिखाये गए है Violet इसे बात नहीं करना चाहती Theodore भी इसी lunch room में होता है यहाँ पर अपने friend से Violet के बारे में पूछता है हमें पता चलता है कि Violet की sister मर गई थी उसे बहुत ही दुख हो रहा था इसी वज़े से वो breach पर थी Theodore के friend उसे पूछते है कि तुम उसमें क्यों interested हो Theodore किसी में भी interested है यह बहुत ही अजीब होने लगता है Theodore के दो ही friend होते है पर यह उसके best friends होते है Theodore भी हसता है और मानता है कि हाँ यह ज़रा weird तो है शाम घर पर आता है तो उसकी sister को उसके counselor को already call आया होता है उसकी sister उसके लिए worried होती है थियो कहता है कि अपसे मैं ज़रा अच्छा से behave करूँगा मैं इससे deal कर लूँगा पर sister उसपर believe नहीं करती उसकी sister उसे कहती कि फ्रीज में तुमारे लिए actual खाना में ने बनाया है ऐसा भी कुछ भी मत खा लेना और अपने job के लिए चली जाती है थियोडोर की sister ही उसका सब कुछ खयाल रखती है थियो की mother जाता तर बहार ही रहती है ये दोनों brother sister एक दुसरे से बहुत प्यार करते है थियो के लिए उसकी sister एक mother की तरह ही है रात में वाइलेट parents के साथ डिनर कर रही होती है तो भी उसके फादर उसे पुछते है कि आज का दीम तुम्हारा कैसा था हमारे लिए भी ये बहुत ही difficult था एक्चुल में ये वही दिन है जब वाइलेट की sister मरी थी उस incident को एक साल अब हो चुका है वाइलेट आज बहुत ही upset थी मदर भी सबको cheer करने के लिए जिस तरह से हमेशा से केक बनाती थी वैसा फिर से केक बनाती है पर वाइलेट को अभी एक खाना नहीं होता वो upset होकर वहाँ से चली जाती है रात में थी वो वाइलेट के बारे में इंटरनेट पर सर्च करता है वाइलेट और उसकी सिस्टर के एक वेबसाइट थी जहाँ पर उनके बहुत सारे फोटोज होते है ये वो देखता है वाइलेट को राइटिंग भी अच्छी लगती है जो उसने अपने ब्लॉक पर लिखी होती है रात में थीओड और वाइलेट की सिस्टर के वाइलेट के पास जाता है और कहता है क्या तुम पर्फेक्ट डे पर बिलीव करती हो वाइलेट को एक पर्फेक्ट डे देना चाहता है और वाइलेट कहती है मुझे से सवाल बोशना ज़रा गलत है रात में वाइलेट अपनी मदर से बात करती है उसे प्रोजेक्ट नहीं करना कहती है कि मैंने टीचर को समझाने की कोशिश की पर उन्होंने कहा कि कब तक तुम घर में बेटी रहोगी तुम ज़रा बाहर निकलना चाहिए मदर कहती है कि उन्होंने सही कहा है तुमें एक करना चाहिए आज रात पार्टी होने वाली है वाइलेट की फ्रेंड ने उसे इन्वाइट किया था तो इस पार्टी में चली जाती है इस पार्टी में वाइलेट को फिर से उसका एक्स बॉइफ्रेंड मिलता है वो उससे कहता है कि चलो कहीं बाहर चलते हैं वाइलेट कहती है कि मुझे जल घर जाना है यह कहता है कि कब तक तुम उस एक्सिटन्ट को लेकर अपसेट रहोगी तुमें मुवान कर लेना चाहिए यह उसे प्रैक्टिकली पूश ही कर रहा होता है वाइलेट उस पर नाराज हो जाती है और चली जाती है थोड़ी दर में वाइलेट को इंस्टाग्राम की एक नोटिफिकिशन आती है थियो ने उसकी गाना काते हुए एक वीडियो बनाई होती है और उसमें वो वाइलेट को टैक करता है इस गाने के पहले उसे कहता है कि मुझे call को, मुझे तुमसे बात करनी है और एक आना होता है कि मैं उसे breach पर मिला, वो suicide करने वाली थी यह बहुत ही funny गाना हो भनाता है और उसे बात करने के लिए कहता है वालेट गुसा हो जाती है और उस post को delete करने के लिए थियो को कहती है थियो डिलीट कर देता है और कहता है कि मुझे तुमसे बात करनी है मुझे लगता है कि हम फिर से उस horrible time से नहीं गुजर सकते है वालेट कहती है कि यह क्या कह रहे हो थियो डोर कहता है कि यह एक book का quote है पुछता है क्या मैं तुमसे अब मिल सकता हूँ यह दोनों फिर वाक पर चलते है थियो फिर वालेट से कहता है कि मैंने तुम्हारी website देखी वो बहुत ही beautiful थी थियो कहता है कि मुझे पता है कि ब्रीज पर accident हुआ था वालेट कहता है कि तुम्हारी करने की कोई भी जरूरत नहीं है मैं अब suicidal नहीं हूँ थियो असता है और कहता है कि मैंने तुम्हारी जान बचाई है वालेट कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पर थियो कहता है कि हाँ ऐसा ही है वायलेट फिर उसे बोचती है कि तुम मुझे चाहते क्या हो थियो कहता है कि तुम्हारे साथ में प्रोजेक्ट करना चाहता हो वायलेट कहती है कि मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है त्यों कहता है कि बाहर जाना लोगों से मिलना तुमारे लिए अच्छा हो सकता है वाइलेट बोलती है कि मुझे लोगों से मिलना अच्छा नहीं लग रहा लोग बहुत ही घटिया होते है त्यों कहता है कि सच कहे रही हो पर कुछ लोग सच मुझ में तुम्हारा अच्छा भी चाह सकते हैं याने कि खुद के बारे में यो कहता है थियो फिर कहता है कि हमें जाना चाहिए छोड़ी छोड़ी चीज़ें पर बहुत बड़ा कुछ हमें दे जा सकती है हमारे लिए एक बड़ा significance ये create कर सकती है शायद तुम्हें वहाँ जाकर वो पसंद भी आ जाए वायलेट कहती कि मुझे पता है कि मुझे वो पसंद ने आएगा वायलेट को depressed देखकर थियो कहता है कि तुम्हारे लिए मेरे पास एक और book का quote है इस quote में वाता है कि तुम में thousand capacities है थियो वायलेट से कहता है कि अगर तुम्हें लगता भी नहीं कि तुम्हें thousand possibilities है पर ये सच है तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ enjoy कर पाओगी पर फिर भी बहुत सारी चीज़े है कि तुमने experience नहीं की है वायलेट कहती है कि मैं teacher से बात करने वाली हूँ मैं project नहीं करने वाली और वहाँ से चली जाती है next day हम school में देखते है कि वायलेट teacher से बात करती है पर teacher सब चीज़ के लिए मना कर देते है school से वापस आते वक थियो से वो फिर से मिलती है थियो फिर से उसे insist करता है अब वायलेट मान जाती है वे थी की ठीक है पर मैं गाड़ी में नहीं बेटने वाली उसकी sister की death क्या accident में हुई थी इसलिए बहुत ही डरती है थियो भी इसके लिए मान जाता है ये दोनों फिर bicycle पर निकल पड़ते है रस्ते में थियो पुछता है कि अगर तुमें कहीं भी जाना होगा तो तुम कहा जाओगी वायलेट अपनी sister के साथ California में रह रह रही थी वो फिर से वहाँ जाना चाहती है थियो कहता है कि मैं कहीं ऐसी जगा जाना चाहता हूँ जहाँ पर पहले कोई भी नहीं गया होगा थियो फिर जंगल में उसे एक पत्थर रग दिया है इस तरह से लगता है थियो फिर इस पत्थर पर जर जाता है और वायलेट को भी उपर आने के लिए कहता है उसे बुछता है कि सबसे उची जगा पर आकर तुम्हें कैसा लग रहा है वायलेट के दिए कि मैंने लाइफ में इससे घटिया चीज नहीं और ये दोनों हसने लग जाते है इसके बाद थियो कुछ पेनिस लेता है और वहाँ वो थे इसके मेमरीज में इस पेनिस को गार देता है वायलेट की तरफ वो स्टेर करने लग जाता है वायलेट बुछती है ये क्या कर रहे हो थियो कहता है कि ये कॉंपेडिशन है ये दो सब्सक्राइबं जगा पर बहुत सरे वाल्स अलग अलग चीजिए इस पर लिखी रहती हैं एक वाल्स पर लिखा हुआ है कि में मरने से पहले और दॉड्स दी होते हैं य recur आपको क्या करना है कि आ के लिखना होता है थी ओ फिर चौक लेता है और लिखता है कि मरने से पहले उसे जागना है यानि कि वो जिन्दा महसूस करना चाहता है वायलेट लिखती है कि मैं मरने से पहले ब्रेव बनना चाहती हूँ यह दोनों वहाँ पर बैठते है और हम याद रखते हैं। इससे हमेशा वायलेप मोटिवेट होती थी, और उससे अच्छा लगता था। वाइलेट कहती है कि मेरी सिस्टर मेरी एक best friend थी, उसकी सिस्टर को define करता है कि एक best friend, थियो वाइलेट से बुछता है कि तुम्हारे ग्रेवस्टोन पर तुम क्या लिखोगी, वाइलेट कहती है कि मैं यहाँ पर थी, यानि कि इस दुनिया में वो थी यसा आपने बंटिक्स बनाने में help करती chemotherapy है जीच वफ वालेट करती है। एक प्रोजेक परन रहे हैं उसमें लिखाता है कि अब तुम्हारा तब तुम्हारा तरन है thì वे उसके पास आता है तो वालेट पुचती है你看 applied थियो कहता है कि मैंने तुम्हें कुछ जगाए दिखाई है तुम भी मेरे साथ और जगा पर आ सकती हो वाइलेट के थी कि मैंने तुम्हें कहा था कि हम सिर्फ दो ही जगा देखेंगे वाइलेट यहाँ पर रिजर्वट बाते कर रही है तो थियोडर कहता है कि तुम ऐसा क्य आया गया है कॉंसिल उसे फेश से बूशता है कि तुम गेसी चल रही है तो अपने कंसिलर से अभी भी बात नहीं करा रहा कंसिलर थीओ को एफसेट देख कर कहते हैं कि ग्रूप है जहाँ पर तुम सकते हो वहाँ पर तुम कुछ भी बोलो तो सब चीज़े प्राइवेट रहेगी इसके बाद हम देखते हैं कि थियो रात में वाइलेट के घर के बाहर आता है वही पर वह सो जाता है सुबह वाइलेट के फादर देखते है तुन्हें बहुत याजिब लगता है वाइलेट बा वहाद इस लो गाड़ी चलाओंगा मैं अच्छा ड्राइवर भी हो तुम्हें कभी भी प्रॉलम ने होगा पर अभी भी वाइलेट उससे मानने रही उसे कहता है कि कभी ना कभी तुम्हारे फिर को तुम्हें कॉंकर करना ही पड़ेगा वो अपनी गाड़ी की चावी फेक द पड़ेगा उन्हें सब को समझाता है तो वाइलेट के पैरेंट्स भी इसके लिए मान जाते है वाइलेट घर में चली जाती है पर थोड़ी दिर में बाहर आकर उसके साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है यहां में दिखता है कि थियो अब अपनी कीज ढून रहा है फ्लो काड़ी में चलते है तो वाइलेट को फिर से उसकी सिस्टर की यात आती है वो कहती है कि जो भी हुआ था यह बहुत ही सड़न हुआ था मुझे डारेक्ली हॉस्पिटल में ही पता चला कि मेरी सिस्टर गुजर चुकी है तियो भी वाइलेट को सहारा देता है तियो फिर उस आपर भी हम गये थे उसके बारे में अब तुम्हें लिखना है WATER को लिखना अच्छा लगता था तो उसकी sister के आने के बाद उसके आस-पास बहुत beautiful खेत होते हैं, Thio गाड़ी रोक लेता है, Violet के पास आता है, और यह दोनों एक दूसरी को किस करते हैं, इसके बाद यह दोनों कपल बन जाते हैं, अलग-अलग जगा पर जाते हैं, बहुत enjoy करते हैं, इनका routine सही से चल रहा होते हैं, थियो ऐसा करता है उसे कुछ स्पेस चाहिए होता है इसलिए एक दो दिनों के लिए वो गायब हो जाता है पर हमेशा वो आपस आता है तो यह वरी करने कि कोई भी सरोत नहीं है दो दिने बात अच्छानक से वायलेट के घर पर थियो उसके पहरंट से बात करने लग जाता है वायलेट उसपर बहुत ही नाराज है पर थियो उसे डायरेकली बाहर लेकर आता है फिरत से कहता है कि लोक समझते है इस लेक में कोई नीचे तक गया तो अलग वर्ण में पहुश सकता है ठियो अपने कब्डे निकाल दैं और स्मिंग करने के लिए जाना वाइलेट को कहता है कि तुम यह भी आना चाहिए, तो कहता है कि तुम डर क्यों रही हो, वाइलेट कहती है कि मरने से मैं डर रही हूँ, तियों कहता है कि मुझे पता है कि यह सच नहीं है, वाइलेट से पुछता है कि लाइफ में सबसे ज़्यादा किस चीज से तुम डरती ह वायलेट के दिक मैं डरती हूँ कि मैं सही से जी नहीं पाऊंगी त्यों कहता है यह ही तुम्हारा चांस है इसके बाद यह दोने दूसरे को किस करते है और इस लेक में कूछ जाते है यह पाने बहुत ही थंडा होता है तो थोड़ा सा रेगरेट भी करते है बाहर निकलने के बात वायलेट पुछती है कि तुम किस चीज से सबसे डरते हो थियो कहता है कि मेरी सिस्टर को लूज करने से मैं बहुत डरता हूँ क्योंकि उसके लाइफ में उसकी सिस्टर बहुत इंपोर्टन्ट है थियो फिर से लेक के बॉटर में देखना चाता है तो कूच जाता है थोड़ी देर तक वो बाहर ने निकलता तो भायरेट बहुत ही डर जाती है वो भी कूच जाती है उसे ढूनने की बहुत कोशिश करती उपर ढून नहीं पाती वो उपर आती है तो थोड़ी देर में अचनक से थियो भी बाहर आ जाता है तो उसकर बहुत ही अपसेट हो जा थियो के बॉड़ी पर एक बड़ा सा स्कार है इस बारे में वो कहता है कि मेरे फादर बहुत ही वाइलेंड थे और मैं बहुत ही छोटा था एक दिन उसके फादर वाइलेंड हो जुगे थे और थियो उनके सामने आ गया था इसी वज़े से उसे इंजूरी हुई थी थि फिर क कहता है कि कभी-कभी मुझे कुछ स्पेस चाहिए होता है मैं मेरे थाट्स को सही से कर नहीं पाता वह एक दो दिनेओं के लिए अकेले सोचने के लिए चला जाता है वाइलेट भी उससे समझ लेती है रात में वह पुराने रेल्वे स्टेशन पर आते है तियो उने वाइले वाइलेट के मदर और फादर बहुत ही अफसेट है वाइलेट अंदर जाती है और थियो उने समझाता है कि यह सब मेरी गल्दी थी यह मेरी वज़े से हुआ था वाइलेट को प्लीज कुछ भी मत बोलना थियो घर पर आता है और वाइलेट के पैरंस उस पर अफसेट होंग इस पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है, थियो अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता, वायलेट बहुत ही जिला थी है, तब उसे वो जाने देता है, थियो डारीली स्कुल चोड़कर घर आ जाता है, मेकसिन में हम देखते हैं कि थियो का फ्रेंड और वायलेट एक दू वायलेट बुछती है कि फिर तुम क्यों उसके फ्रेंड हो, थियो का फ्रेंड कहता है कि बच्पन से हम एक दूसरे की बेस्ट फ्रेंड से हैं, और मैं उसे आज फ्रेंड बहुत प्यार करता हूँ, थियो अपने कॉल नहीं उठा रहा, एकस मैसेज की भी रिप्लाइ नही है, उसके काउंसिलर ने उसे कहा था, यह वही सपोर्ट गूरूप है, थोड़ी दर में इसी सपोर्ट गूरूप में वायलेट की फ्रेंड भी उससे दिखती है, वायलेट की फ्रेंड को भी सूसाइडल थौट्स आते थे, इसी वज़े से इस गूरूप को उसने जॉइन क ले आता है, थियो उसकी सिस्टर से पूछता है, यह हमारे फादर क्या कभी ठीक थे, वो बहुत ही वायलेट थे, इन्हें बहुत मारते थे, यही उनकी मेमरी इनकी माइंड में है, सिस्टर बढ़ी है, तो थियो पूछ रहा होता है, क्या कभी उनकी हैपी मेमरी हमारे पास फिर से सही से लाइब जी सकते थे तियो को लगता है उसकी और उसके फादर में बहुत सिमिलियो है वो अपने आपको ही दिखता है ять इ। सिस्टर कहती मुझे नहीं लगता है वो बदल सकते थे वो एक घटी आदमी थे ते और बिलीवकरने लग जाता है कि वो भी कभी बदल नहीं पाएगा वो घर पर आता है और वहाँ वाइलेट है थियो अपसेट था इसी वज़े से उसने अपनी रूम सब दबाग कर दी थी इसके बारे में वाइलेट उससे पुछती है थियो कहता है कभी-कभी मुझे बहुत ही खयाल आती रहते है इने में कंट्रोल करने कोशि़ करता हो पर इक कंट्रोल नहीं हो रहे थियो को अब लगता है कि वाइलेट का उसके साथ रहना सही नहीं है उस पर चिलाता है और निकल जाने के लिए कहता है एक दो दिन गुजर जाते है और थियो फिर से गायव हो चुका है वाइलेट थियो को वाइस मैसेज छोड़ती है और कहती है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे ऐसा रियाक नहीं करना चाहिए था शाम में वाइलेट अपने फादर के पास है वो अपने फादर को बताती है कि किस तरह से वो और थियो पहली बार मिले थे उसके फादर उसके लिए वरी करते है वाइलेट कहती है कि तब मुझे जिसा लग रहा था अब वैसा मुझे नहीं लगता वो थियो को लेकर बहुत ही परिशान है पादरों से कहते हैं कि तुम दोनों तो अलग-अलग जगा पर गए थे थियो वही किसी जगा पर होगा वायलेट भी अब कार निकालती है वो सिर्फ कार में बेटने से भी डरती थी पर अब खुट ड्राइब करती है और अलग-अलग जगा पर जा कर देखती है जब वो लेक के पास आती है तो थियो की गाड़ी वहा होती है आगे चल कर थियो के कपड़े वगरा उसे मिलती है थियो ने यहाँ से कूट कर सुसाइड कर ली है वायलेट बहुत रोती है जिस जगा पर भी यह जाते थे सब जगा हमें सुनसान दिखाई जाती है थियो का मेमोरेल भी होता है वायलेट अपनी मदर से कहती है कि मैं थियो को बहुत ही मिस करती हो उसके मदर फादर उसे सहारा देते है वाइलेट से मिलने के लिए उसकी फ्रेंड भी आती है उसके फ्रेंड सुसेडल थी जिस चीजों से वो गुजर रही थी इन सब चीजों के बारे में वाइलेट को कहती है वाइलेट कहती है कि मुझे पता ही नहीं था कि तुम इस सब से गुजर रही हो फेरेंट कहती है कि मैं हमेशा मेरी फिलिंग्स चुपा कर रखती थी ये सीन रिप्रेजेन करता है किस तरह से लोग हमसे चीज़े चुपा कर रखते है किसे के लाइफ में क्या जल रहा है है हमें कभी पता नहीं होता रात में वाइलेट थियो का मैप देखती है इस मैप के बारे में थियो ने कहा था कि एक दिन मैं तुम्हें एक अलग सी जगा पर लेकर जाना चाहता हूँ इस जगा को थियो ने मार्ग किया था वाइलेट डिसाड करती है और निकल पढ़ती है यह जगा एक बड़े से मेमोरियल के लिए बनवाई होती है यहाँ पर वाइलेट पढ़ती है कि यह जगा उन लोग के लिए डेडिकेटेड है जो कार एकसिटेंट में मर गए थे यहाँ पर एक भूख होती है जिस वो एंट्रिस पढ़ती है इस एंड्रीज में थियों ने लिखा होता है कि मैं यहाँ था यानि कि इस वर्ड में हो था वो जब मूवी के फर्स में बात कर रहे थे तो वाइलेट ने कहा था कि मैं अपने ग्रेव स्टोन पर लिखूंगी कि मैं यहाँ थी थियो ने कहा था ये लाए मैं तुमसे चुरा लूँगा और यही उसने किया है अब नेक्सिन में हम देखते है कि स्कूल प्रोजेक्ट जो था इसके बारे में उन्हें लिखने के लिए कहा गया था वाइलेट ने जो सब लिखा है ये सब प्लास को सुना रही है वे कहती है कि मैं चीजों के बारे में वरी करती थी पर वो मिनिंगलेस था मुझे लगता था कि इस लाइफ को जीने के मैं डिजर्विंग नहीं हूँ पर फिर फिर थियो मुझे मिला उसने मुझे सिखाया कि मुझे वरीड होना चाहिए कि मेरे लाइफ में जी नहीं पाऊंगी उससे मिलने के बाद मैंने रियलाइज किया कि मैं गलत चीज़ों को लेकर वरीड थी थियो ने मुझे सही से जीना कैसे है ये सिखाया, उसने मुझे अलग अलग जगा पर जाना सिखाया उसने मुझे सिखाया कि वर्ल में सबसे उचाई में जाने के लिए तो ये mountain climb करने कोई भी जरूरत नहीं है बहुत ही छोटे से ugly places भी आपके लिए बहुत ही बड़े हो सकते है आपके लिए beautiful बन सकते है अगर आप उनके लिए कुछ time निकालो कभी-कभी आप lost महसूस कर सकते हो वर फेर से आपको fight करना है उसने मुझे life में आगे कैसे बढ़ना है ये सिखाया उसने मुझे सिखाया है कि जिन्दगी में कितनी भी dark time क्यों ना हो पर फेर भी एक bright जगा होती है जहाँ पर infinite possibilities है इसके parallel scenes में हमें violet खुछ दिखाई देती है ति वो जिस तरह से चाहता था कि violet अपनी life जिये उस तरह से वो जी रही है मुवी के सब messages इसी violets के dialogue में हमें पता चल जाते है एहीं movie end हो जाती है इस movie में हमने देखा कि छोटी छोटी चीज़े भी बहुती beautiful हो सकती है जब मैं record कर रहा हो तो भी पंचियों की आवाज ये आ रही है sun आने वाला है और sky बहुती blue है ये आज की दिन का सबसे beautiful moment है आज की वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहता हो तो please इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाने में मत भूलिये हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये शायद आप इस bird को सुन सकते हो